बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि fosfomycin sachets जो कि आते हैं मार्केट में focin ultra के नाम से, monural के नाम से, myfosin के नाम से, जिसमें fosfomycin trometamol होता है। ये किस तरह से आप लोग इसको सही तरह एडमिनिस्टर कर सकते हैं, क्योंकि इसकी एडमिनिस्ट्रेशन का सही होना बहुत ज़रूरी है ताकि ये सही तरह से अपना काम कर सके। तो सबसे पहले मैं आपको इसका जनरल सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ कि ये किस चीज़ के लिए यूज़ होता है। ये है एक एंटीबैक्टीरियल जो कि यूज़ होता है urinary tract infection के लिए, एक्यूट और अनकॉम्प्लिकेटेड urinary tract infection के लिए। ये एक single dose treatment होता है इन दोनों के लिए। ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, gram positive और gram negative दोनों बैक्टीरिया के लिए ये इंपॉर्टेंट है, यानी दोनों बैक्टीरिया को किल कर सकता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो M C Qs point of view से भी बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि ये मेटाबोलाइज नहीं होता, बल्कि ये एक्सक्रीट होता है अनचेंज्ड इन द urine. ठीक है, तो ये तो हमारे पास बातें होगी कि कुछ इसके की पॉइंट, इंट्रोडक्टरी पॉइंट। लेकिन जो हमारी इंपॉर्टेंट बात है आज की वीडियो की वो ये है कि इसको सही तरह से एडमिनिस्टर किस तरह से किया जाए। तो इसके एडमिनिस्ट्रेशन के तीन गाइडलाइंस हैं जो कि फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नंबर वन कि इसको empty stomach में लेना है। आप लोगों ने कुछ भी ना खाया हो जिस टाइम आप ये लें, या फिर अगर खाना खाया तो कम अज़ कम उसको दो घंटे हो चुके हों। दूसरा, आप कोशिश करें कि इसको बेड टाइम पे लें। और तीसरी बात यह कि ब्लैडर को एम्प्टी करने के बजाय बाद लें ये, यानी यूरिन करके उसके बाद सोने के टाइम पे यूरिन करके उसके बाद आपने जो है इस साशे को इसको आपने अच्छी तरह मिक्स करना है और फ़ौरन ही एडमिनिस्टर कर लेना है। अच्छा, ये बातें क्यों है कि क्यों इसको empty stomach में लेना चाहिए, क्योंकि इसके इंटरेक्शंस हैं। तो कुछ इंटरेक्शन के बारे में मैं आपको बता दूं जो कि आपके एज अ फार्मासिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको पता होना चाहिए, और एज अ पेशेंट भी आपको एज अवेयरनेस होनी चाहिए। नंबर वन, ऐसी मेडिसिन जो कि ड्रग जो कि आपकी मोटिलिटी को, जो कि आपके हाजमे को बहुत तेज़ कर देती हैं, उनको आपने जो है ना इसके साथ नहीं लेना, क्योंकि अगर जीआईटी मोटिलिटी इंक्रीज़ होगी तो इसकी एब्जॉर्प्शन टाइम कम हो जाएगा, और एब्जॉर्प्शन कम होगी तो प्लाज्मा लेवल कम, और प्लाज्मा लेवल कम तो इसकी यूरिन में एक्सक्रीशन कम हो जाएगी। अच्छा, ये क्योंकि मेटाबोलाइज नहीं होता तो ये अनचेंज्ड ही यूरिन में एक्सक्रीट होता है और वहीं ही ये अपना लोकल एक्शन प्रोड्यूस करता है। ठीक है, तो उसके बाद क्या है, दूसरा जो इंटरेक्शन है वो ये है कि ये ड्रग जो मोटिलिटी को कम करता है, यानी कि आपकी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल मोटिलिटी को कम करते हैं, उनके साथ भी यही नहीं लिया जा सकता, क्योंकि मोटिलिटी स्लो हो जाएगी तो एब्जॉर्प्शन स्लो होगी, आपका जो अचीव है मतलब जो पीक कंसंट्रेशन है वो देर से आएगी, जिसकी वजह से एक जो है वो एब्जॉर्प्शन जो है वो स्लो हो जाती है। और दूसरी बात यह है कि क्योंकि जितनी देर ये आपके स्टमक में रहेगा उतना ही ज़्यादा टाइम ये एसिड से एक्सपोज इसका ज़्यादा रहेगा, जिसकी वजह से ड्रग जो है वो डैमेज होने का ख़तरा है। ठीक है, तो ये दो इंटरेक्शन हो गए। इसके अलावा जो तीसरा इंटरेक्शन है वो है एंट एसिड के साथ। एंट एसिड क्या करते हैं, वो आपकी जो जीआईटी की पीएच है वो चेंज कर देते हैं, जिसकी वजह से इसकी एब्जॉर्प्शन कम हो जाती है, एब्जॉर्प्शन इफेक्ट होती है, और plasma level and consequently urine में जो इसकी जो लेवल होगी, कंसनट्रेशन होगी, वो कम हो जाती है। ठीक है, तीस तीन इंटरेक्शन हो गए। चौथा इंटरेक्शन आ जाता है कैल्शियम सॉल्ट के साथ, यानी कि को, कोई भी कैल्शियम कंटेनिंग मल्टीविटामिन या कोई भी सप्लीमेंट या कोई भी कैल्शियम कंटेनिंग प्रोडक्ट आपने नहीं लेनी इसके साथ, क्योंकि कैल्शियम के साथ ये चिलेट बना देगी। तो अगर आपके रिजीम में कोई भी ऐसी मेडिसिन है जिसके अंदर कोई भी मेटोक्लोप्रामाइड है या प्रोकाइनेटिक एजेंट जो कि आपके जीआईटी को बढ़ा, मोटिलिटी को बढ़ा रहा है, ठीक है, तो वो आपने क्या करना है, दो घंटे पहले ले लेना है, यानी कि टू आवर्स का गैप डाल देना है आपने इस साशे को लेने से पहले। तो इसलिए बेहतर है कि आप सोने से पहले लें और तब काम मतलब तकरीबन आपकी जो मेडिसिन जो अभी आपने खाई हो, जो भी आपने खाना खाया हो, वो हुए हुए तकरीबन दो घंटे हो जाने चाहिए, क्योंकि फूड भी आपकी इसके साशे की एब्जॉर्प्शन को कम करेगा, ठीक है। इसके अलावा जो इसमें एक इंपॉर्टेंट बात है, क्वेश्चन है कुछ ख़ास लोगों के लिए जिनको क्या होता है, फ्रुक्टोज इंटॉलरेंस होती है या ग्लूकोज गैलेक्टोज माइल एब्जॉर्प्शन होती है या सुक्रोज आइसोमेल्टोज इनसफिशिएंसी होती है जिनमें, वो ये नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि इनमें सुक्रोज मौजूद होता है, ठीक है। तो ये कुछ की पॉइंट्स थे इन साशे के, monural के, myfosin, focin ultra, जो भी साशे ये पर्सन कोई भी पेशेंट ले रहा है, ऑब्वियसली ये doctor की प्रिस्क्रिप्शन पे ही जाएंगे। और अगर कोई पर्सन ले रहा है तो उसका मेथड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन कि किस टाइम पे उसको लेना चाहिए, किस तरह से लेना चाहिए और बाकी मेडिसिन से इसको कितना गैप देना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एज अ पेशेंट भी और एज अ फार्मासिस्ट भी आपको बताना चाहिए, पेशेंट को गाइड करना चाहिए कि उसको सही तरह से कब लिया जा सके ताकि मैक्सिमम कंसनट्रेशन इसकी पहुंच सके। और एज क्योंकि ये single dose होता है, इसका सेकंड डोज तो जाना नहीं होता, तो ये single dose होता है, तो ये अपना single dose ही हंड्रेड परसेंट इफेक्ट जो है वो शो करे और पेशेंट के जो यूरिन ट्रैक का जो इन्फेक्शन है वो जल्द अज जल्द ट्रीट हो सके। So this is all about the focin fosfomycin sachet. अगर आपने कुछ भी लर्न किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा। अंटिल नेक्स्ट वीडियो, अल्लाह हाफिज़।